नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग LT Grade Exam 2022 के लिए G.S.PAPER के लिए प्रैक्टिस सेट वन आज हम लोग हल करेंगे। आपको पता होगा कि जीएस वाले पार्ट में 30 प्रश्न जो है पूछा जाता है और जो है आपके सब्जेक्ट से 120 क्वेश्चन पूछा जाएगा। टोटल 150 क्वेश्चन जो है LT Grade Exam में पूछे जाते हैं। फर्स्ट पेपर जीएस का होता है जिसमें 30 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो है सेकंड आपका एक ही में होता है, पार्ट वन पार्ट टू करके, तो 120 क्वेश्चन जो है वो आपके सब्जेक्ट से होगा। तो इस वीडियो में हम लोग जो है जीएस का पार्ट जो 30 क्वेश्चन पूछा जाता है उसको देखेंगे। पहला प्रैक्टिस सेट है, तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं आज का जो पहला प्रश्न है, यहाँ पे दिया गया है, सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से जुते हुए खेत और नक्काशीदार ईंटों के प्रयोग के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे, इसका सही विकल्प होगा ए ऑप्शन, कालीबंगन से। कालीबंगन कहाँ है? तो ये आपका राजस्थान में है कालीबंगन, और यहाँ से आपका जुते हुए खेत और नक्काशीदार ईंटों के प्रयोग का साक्ष्य मिला हुआ है। लोथल पूछा जाता है ये किस राज्य में है, तो ये गुजरात में है। और धौलावीरा कहाँ है? तो धौलावीरा भी आपका गुजरात में है। और मोहनजोदड़ो ये आपका पाकिस्तान के जो है लरकाना जिला जो कि सिंध प्रांत में पड़ता है, तो वहाँ पे है यह। तो यहाँ पे ये ऑप्शन सही होगा, कालीबंगन। दूसरा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? ध्यान दीजिएगा, पूछा गया सही सुमेलित नहीं है कौन सा जोड़ा। तो ये ऑप्शन है विष्णु मंदिर तिगवा मध्य प्रदेश में है, ये बिल्कुल सही है आपका। शिव मंदिर भूमरा मध्य प्रदेश में है, ये भी सही है। पार्वती मंदिर नैना कुठार मध्य प्रदेश में भी है। दशावतार मंदिर दिया गया खोह मध्य प्रदेश, तो ये आपका यहाँ पे गलत है। दशावतार मंदिर ये आपका उत्तर प्रदेश में है, उत्तर प्रदेश के ललितपुर जिले में है और देवगढ़ नामक स्थान पे है, देवगढ़ का दशावतार मंदिर जो कि ललितपुर जिले में यह पड़ता है। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, हर्षवर्धन और पुलकेशिन द्वितीय के बीच किस नदी के तट पर युद्ध हुआ था? तो यह युद्ध हुआ था नर्मदा नदी के तट पर। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। हर्षवर्धन और पुलकेशिन द्वितीय के मध्य जो है 618 ईस्वी में जो है नर्मदा नदी के तट पर युद्ध हुआ, जिसमें हर्षवर्धन की जो है पराजय हुई थी। तो यहाँ पे पूछा गया किस नदी के तट पर, तो नर्मदा नदी के तट पर। चौथा प्रश्न है, दिए गए सल्तनतकालीन शासन व्यवस्था से संबंधित मंत्री एवं उससे संबंधित विभाग में कौन सही सुमेलित नहीं है?
तो दीवाने खैरात ये आपका दान विभाग कहलाता था। दीवाने बंदगान ये दास विभाग से संबंधित है। दीवाने मुस्तकराज वित्त विभाग से संबंधित है, ये भी सही है। और दीवाने अर्ज यहाँ पे कृषि विभाग दिया गया, ये आपका गलत है। दीवाने अर्ज ये आपका सैन्य विभाग से संबंधित है, सैन्य विभाग से ये संबंधित है दीवाने अर्ज, या इसे कहा जाता है आरिज ए मुमालिक। दीवाने अर्ज को आरिज ए मुमालिक भी कहा जाता है। तो दोनों ही याद रखिएगा, ये किससे संबंधित है? सैन्य विभाग से संबंधित है। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, 1707 ईस्वी में खेड़ा का युद्ध किनके मध्य लड़ा गया था? तो यह युद्ध लड़ा गया था साहू एवं ताराबाई के बीच। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। शिवाजी के पौत्र थे साहू और इनको शिवाजी द्वितीय के नाम से भी जाना जाता था। और जो है यहाँ पे पूछा गया कि ये युद्ध किनके मध्य लड़ा गया था? 1707 में हुआ था, साहू एवं ताराबाई के मध्य में ये युद्ध लड़ा गया था, जिसमें जो है साहू का जो है विजय हुआ था इसमें। अगला प्रश्न आपका, कांग्रेस के किस अधिवेशन में 26 जनवरी 1930 को प्रथम स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने का निश्चय किया गया था? तो यह किया गया था लाहौर अधिवेशन में। जो है सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1944 में सी राजगोपालाचारी ने दी वे आउट नामक पैम्फलेट जारी किया, यह किस आंदोलन से संबंधित है? तो यह संबंधित है आपका भारत छोड़ो आंदोलन से। सी विकल्प सही हो जाएगा। और भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो अगस्त 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी। और असहयोग आंदोलन जो है आपका 1 अगस्त 1920 को शुरू हुआ था। सविनय अवज्ञा आंदोलन आपका 1930 में शुरू हुआ था। अगला क्वेश्चन आपका, निम्न में से किस आंदोलन को दिल्ली चलो आंदोलन भी कहा जाता है? तो यह है व्यक्तिगत सत्याग्रह को दिल्ली चलो आंदोलन भी कहा जाता है। यहाँ पे ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन बताया गया अगस्त जो है 1942 में ये शुरू हुआ था बम्बई से। असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को यह शुरू हुआ था। सविनय अवज्ञा आंदोलन यह आपका 1930 में शुरू हुआ था। अगला प्रश्न आपका, वर्ष 1913 में सैन फ्रांसिस्को जो कि अमेरिका में है स्थापित गदर पार्टी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ध्यान दीजिएगा, संस्थापक नहीं पूछा गया, अध्यक्ष पूछा गया कौन थे। तो यहाँ पे जो सही हो जाएगा बी ऑप्शन, सोहन सिंह भाकना। यदि पूछा है कि गदर पार्टी की स्थापना किस सन में हुई थी, तो वर्ष 1913 में कहाँ हुई थी? तो सैन फ्रांसिस्को जो कि अमेरिका में है, सैन फ्रांसिस्को में हुआ था। किसके द्वारा किया गया था? तो लाला हरदयाल के द्वारा जो है इसकी स्थापना की गई थी। इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो सोहन सिंह भाकना इसके पहले अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन है, तीनों गोल में सम्मेलन में भाग लेने वाले भारतीय नेता कौन थे?
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले जो भारतीय नेता थे वह थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। पहला गोलमेज सम्मेलन हुआ था 1930 में, दूसरा गोलमेज सम्मेलन आपका 1931 में हुआ था जिसमें महात्मा गांधी जी ने भाग लिया था दूसरे गोलमेज सम्मेलन में, और तीसरा गोलमेज सम्मेलन आपका 1932 में हुआ था। तो तीनों ही गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले भारतीय नेता जो थे वह थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। बी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गैनीमीड किस ग्रह का उपग्रह है? तो गैनीमीड ये आपका बृहस्पति ग्रह का उपग्रह है। यदि देखा जाए आपका आकार में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है तो बृहस्पति ही है। तो गैनीमीड जो है उसका उपग्रह है। मंगल ग्रह के दो उपग्रह हैं, एक का नाम है फोबोस और एक का नाम है डीमोस। तो मंगल ग्रह के दो उपग्रह हैं। शनि का एक उपग्रह है, पूछा था टाइटन, और बुध और शुक्र दो ऐसे ग्रह हैं जिनके कोई भी उपग्रह नहीं है। तो यहाँ पे पूछा गया है गैनीमीड किस ग्रह का उपग्रह है, तो बृहस्पति का है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पुलिकट झील किन दो राज्यों के मध्य अवस्थित है? तो पुलिकट झील ये आपका तमिलनाडु एवं आंध्र प्रदेश के मध्य में जो है अवस्थित है। बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। और अगला जो प्रश्न है आपका, कर्णप्रयाग किन दो नदियों के संगम का स्थल है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कर्णप्रयाग में आपका अलकनंदा और पिंडार नदी का संगम जो कहलाता है वह कर्णप्रयाग कहलाता है। यहाँ से प्रश्न बनता है, याद रखिएगा हमेशा, अलकनंदा और भागीरथी नदी का संगम आपका देवप्रयाग कहलाता है। यानी कि जहाँ पे आपका भागीरथी और अलकनंदा नदियाँ मिलती हैं वह स्थान है देवप्रयाग। और अलकनंदा और मंदाकिनी, अलकनंदा और मंदाकिनी नदी जहाँ पर मिलती हैं वह स्थान कहलाता है रुद्रप्रयाग। केदारनाथ मंदिर जो है वो आपका मंदाकिनी नदी के पास में ही है। तो मंदाकिनी नदी जहाँ से आती है और अलकनंदा जहाँ पे मिलती है वह आपका रुद्रप्रयाग कहलाता है। तो यदि पूछा जाए अलकनंदा मंदाकिनी नदी का संगम कहाँ होता है तो रुद्रप्रयाग में होता है। इस तरह आपका पूछा जाता है पिंडार और अलकनंदा तो बताया गया है कर्णप्रयाग है, अलकनंदा भागीरथी देवप्रयाग है, और अलकनंदा मंदाकिनी ये आपका रुद्रप्रयाग है। और एक नदी अलकनंदा से मिलती है वह है नंदाकिनी। तो नंदाकिनी नदी, नंदाकिनी नदी अलकनंदा से जब मिलती है तो वह स्थान कहलाता है नंदप्रयाग। यानी कि नंदाकिनी नदी अलकनंदा नदी में जहाँ मिलती है वह स्थान है नंदप्रयाग। तो ये आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य में प्राकृतिक गैस का सर्वाधिक भंडार उपलब्ध है?
तो असम राज्य में जो प्राकृतिक गैस का सर्वाधिक भंडार उपलब्ध है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। और पंद्रहवां क्वेश्चन आपका, सिमलीपाल अभ्यारण्य कहाँ अवस्थित है? तो सिमलीपाल है आपका उड़ीसा में, सी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ पे। और अगला क्वेश्चन है, भारत में पूंजी निर्माण संबंधी आंकड़े कौन जारी करता है? तो ये जारी करता है सी एस ओ यानी कि केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा जारी किया जाता है पूंजी निर्माण संबंधी आंकड़े। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। सातवीं पंचवर्षीय योजना निम्न में से किस मॉडल पर आधारित थी? ध्यान दीजिएगा, सातवीं पंचवर्षीय योजना पूछा गया है, किस मॉडल पर आधारित थी? तो यह डब्लू मिलर मॉडल पर आधारित था। सी विकल्प यहाँ सही होगा। हैराड डोमर मॉडल पर जो है पहली पंचवर्षीय योजना आधारित थी और महालनोबिस मॉडल पर आपका दूसरी पंचवर्षीय योजना जो है आधारित थी और डी आर गाडगिल मॉडल पर जो है चौथी पंचवर्षीय योजना आधारित थी। तो सातवीं पंचवर्षीय योजना का यदि देखा जाए जो समयकाल वह उन्नीस सौ पचासी से नब्बे तक था और ये आपका डब्लू मिलर मॉडल पर आधारित था। सी विकल्प यहाँ पे सही होगा। अगला प्रश्न है, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो भारत में पूछा गया है हरित क्रांति का जनक एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। बी ऑप्शन सही होगा। यदि विश्व में पूछा जाए, विश्व में हरित क्रांति का जनक किन्हें कहा जाता है? तो नॉर्मन ई बोरलाग होगा। और भारत में हरित क्रांति का जनक यहाँ पूछा गया है तो एम एस स्वामीनाथन होगा। और हरित क्रांति की शुरुआत पूछा जाता है किस सन में हुई थी भारत में? तो उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से जीएसटी परिषद का अध्यक्ष होता है? तो जीएसटी यानी कि गुड्स एंड सर्विस टैक्स, वस्तु एवं सेवा कर परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो केंद्रीय वित्त मंत्री। ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हीनार्थ प्रबंधन से क्या आशय है? तो हीनार्थ प्रबंधन से आशय आपका जब आय कम हो और व्यय अधिक होता है तो आपका हीनार्थ प्रबंधन कहलाता है। ये विकल्प यहाँ पे सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का प्रावधान किस देश से लिया गया है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। तो संविधान संशोधन की प्रक्रिया पूछा गया है किस देश के संविधान से लिया गया है? तो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से यह लिया गया है। रूस के संविधान से लिया गया है आपका मौलिक कर्तव्य। मौलिक कर्तव्य पूछा है किस देश के संविधान से लिया गया है? तो रूस के संविधान से लिया गया है। ब्रिटेन के संविधान से लिया गया संसदीय प्रणाली।
ब्रिटेन के संविधान से संसदीय प्रणाली लिया गया है, एकल नागरिकता लिया गया है, एकल एकल नागरिकता लिया गया है। आयरलैंड के संविधान से लिया गया है नीति निदेशक तत्व, नीति निदेशक तत्व ये आपका आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। तो ये भी आप याद रखिएगा। और मौलिक अधिकार पूछा जाता है, तो मौलिक अधिकार यदि पूछा है किस देश के संविधान से लिया गया है, तो वह लिया गया है यूएसए यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से मौलिक अधिकार लिया गया है। इस तरह समवर्ती सूची पूछा जाता है तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, समान कार्य के लिए समान वेतन की व्यवस्था किस अनुच्छेद के अंतर्गत शामिल की गई है? तो यह अनुच्छेद उनतालीस ए यानी कि क के अंतर्गत समान कार्य के लिए समान वेतन की व्यवस्था शामिल किया गया है। यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये आपका नीति निदेशक तत्वों के अंतर्गत ही आता है। नीति निदेशक तत्व देखा जाए तो आर्टिकल 36 से 51 तक है, जिसमें 39 ए में आपका समान कार्य के लिए समान वेतन की व्यवस्था भी व्यवस्था का वर्णन किया गया। अनुच्छेद 40 ये आपका पूछा जाता है कई बार, तो ये ग्राम पंचायतों के गठन से संबंधित है। ग्राम पंचायतों के गठन से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो आपका अनुच्छेद जो है 40 है। तो यहाँ पे पूछा गया समान कार्य के लिए समान वेतन की व्यवस्था किस अनुच्छेद के अंतर्गत शामिल की गई है? तो अनुच्छेद उनतालीस क के अंतर्गत शामिल किया गया है। अगला प्रश्न अब आपका, भारतीय संविधान में अनुच्छेद 21 का संबंध निम्न में से किस से है? तो अनुच्छेद 21 का संबंध प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण से है। यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। एक प्रश्न बनता है यहाँ से कि यदि भारत में जो है आपातकाल लागू कर दिया गया है तो उस समय कौन से जो है मौलिक अधिकार जो निरस्त नहीं होते हैं? तो आर्टिकल 20 और 21 ये आपका जो आपातकालीन के दौरान भी जो है ये निरस्त नहीं होते हैं। तो अनुच्छेद 21 में पूछा गया प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण से यह संबंधित है। अनुच्छेद 21 ये पूछा जाता है जो कि छः वर्ष से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था इसमें दिया गया है इक्कीस ए में। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। पूछा गया अनुच्छेद इक्कीस का संबंध प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण से संबंधित है। बारह से पैंतीस में आपका मौलिक अधिकार दिया गया, अनुच्छेद बारह से पैंतीस के बीच ही मौलिक अधिकार है। अगला प्रश्न है आपका, निम्न में से किस समिति की सिफारिशों के आधार पर पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? तो एल एम सिंघवी समिति, यहाँ पे सी विकल्प सही हो जाएगा। एल एम सिंघवी समिति की सिफारिश पर जो है पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। और यह दर्जा आपका कब प्रदान किया गया? तो 1993 यानी कि उन्नीस सौ तिरानवे में प्रदान किया गया था।
और एल एम सिंघवी समिति का गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छियासी में इसका गठन हुआ था। अशोक मेहता सम, अशोक मेहता समिति ये भी पंचायती राज से ही संबंधित है। इन्होंने द्विस्तरीय पंचायत का सुझाव दिया था और इसका गठन हुआ था 1977 में। क्रम भी पूछा जाता है, सन याद रखिएगा। 1977 में अशोक मेहता समिति का गठन हुआ था। बलवंत राय मेहता समिति का गठन हुआ था उन्नीस सौ सत्तावन में और ये इन्होंने त्रिस्तरीय त्रिस्तरीय पंचायत व्यवस्था का सुझाव दिया था। और पी वी के राय समिति जो यहाँ पे दिया गया है, ये ग्रामीण विकास एवं गरीबी उन्मूलन के लिए जो है प्रशासनिक व्यवस्था से संबंधित है आपका पी वी के राय समिति। तो ये तीनों ही आप याद रखिएगा। अशोक मेहता समिति का गठन 1977 में इन्होंने जो है द्विस्तरीय पंचायत व्यवस्था का सुझाव दिया। बलवंत राय मेहता समिति जो कि इन्होंने त्रिस्तरीय पंचायती व्यवस्था का सुझाव दिया था और उन्नीस सौ सत्तावन में समिति का गठन हुआ था। एल एम सिंघवी समिति ये आपका उन्नीस सौ छियासी में इसका गठन हुआ था। तो संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था जो है एल एम सिंघवी समिति के सिफारिश पर ही। सी विकल्प यहाँ पे सही होगा। अगला प्रश्न है, जब भारतीय न्यायिक पद्धति में लोकहित मुकदमा यानी कि पी I L लाया गया तब भारत के मुख्य न्यायमूर्ति कौन थे? तो उस समय जो है भारत के मुख्य न्यायाधीश जो थे पी एन भगवती थे। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। लोकहित मुकदमा जब लाया गया भारत में तो उस समय भारत के मुख्य न्यायाधीश जो थे वह पी एन भगवती थे। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी की घूर्णन गति बढ़ने पर जी का मान, तो जी का मान बढ़ जाता है, घट जाता है या कोई परिवर्तन नहीं होता या शून्य हो जाता है, क्या होता है? तो यहाँ पे जो सही होगा बी ऑप्शन, पृथ्वी की घूर्णन गति बढ़ने पर जो है जी का मान वह घट जाता है। अगला प्रश्न है, दूर स्थित वस्तुओं के ताप को ज्ञात करने हेतु किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो दूर स्थित वस्तुओं के ताप यानी कि टेम्परेचर को ज्ञात करने के लिए आपका पायरोमीटर यंत्र का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सिगरेट लाइटर में निम्न में से कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो सिगरेट लाइटर में ब्यूटेन गैस प्रयोग किया जाता है। सी विकल्प आपका सही हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एस ओ टू यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषण के सर्वोत्तम सूचक होते हैं? तो यह है लाइकेन, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर का कौन सा अंग प्रोटीन के उपापचय में सक्रिय रूप से भाग लेता है? तो वह है यकृत, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही है यहाँ पे। तो दोस्तों ये था आपका आज के LT grade exam 2022 के लिए G S paper के लिए पहला प्रैक्टिस सेट, जिसमें 30 क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। करंट अफेयर्स से भी एक दो प्रश्न होंगे, हालांकि इसमें नहीं आपका शामिल किया गया था करंट अफेयर्स। और करंट अफेयर्स के लिए आप जो है जो 50 क्वेश्चन का सीरीज कराया जा रहा है आप उसे देख सकते हैं। तो वीडियो यदि अच्छा लगा हो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।